Hello everyone, welcome on Grasping Python. Grasping Python पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Class XII Computer Science के Term-1 के CBSE Sample Paper की। बात करें CBSE Sample Paper की तो वो Sample Paper ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक अवेलेबल है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप वहां पे जाके देख सकते हैं। आज हम दूसरा एक Sample Paper डिस्कस करने जा रहे हैं जिसमें हम बात करेंगे सेक्शन वाइज क्वेश्चंस की और उनको हम सॉल्व करने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता है जो सीबीएसई ने Sample Paper डाला था वो तीन सेक्शन में, ऐसा ही आपका जो बोर्ड का एग्जाम होने वाला है वो भी तीन सेक्शन के अंदर होगा। सेक्शन ए जिसके अंदर 25 क्वेश्चंस होंगे, क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 25 तक। आपको कोई भी 20 क्वेश्चन सेलेक्ट करने हैं और उनका आंसर देना है। जो बेस्ट पॉसिबल आंसर होगा वो आपको सेलेक्ट करना है। तो हम डिस्कस कर रहे हैं सेक्शन ए के जो 1 से लेके 25 तक के क्वेश्चन है उनको हम डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले अगर हम क्वेश्चन की बात करें, in Python the term global, else and pass are use to refer. तो देखिए Python के अंदर इन ग्लोबल हो गया, एल्स हो गया, पास हो गया, ये क्या होते हैं उनको देखिए। आप एक और कंसेप्ट यहाँ पे अप्लाई करिएगा। हमेशा जब भी एमसीक्यू टाइप के पेपर्स अगर आपको मिलते हैं, क्वेश्चन पेपर आता है या क्वेश्चंस होते हैं, तो आंसर्स को आप एलिमिनेट करने की कोशिश करिए। पहले एलिमिनेट करने के बाद जब आप करेक्ट आंसर की तरफ जाएंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपका करेक्ट आंसर कौन सा है। तो यहाँ पे देखिए लिटरल्स की अगर हम बात करें तो लिटरल्स के अंदर आपने स्ट्रिंग लिटरल पढ़ा है, न्यूमेरिक लिटरल पढ़ा है, आपने बूल लिटरल पढ़ा है, तो ये ग्लोबल, एल्स एंड पास आपका लिटरल तो हो नहीं सकता। वेरिएबल्स मतलब जिसकी वैल्यू वैल्यू वेरी करती हो, लाइक ए इक्वल टू अगर आपने 20 डिक्लेयर किया तो ये ए आपका एक वेरिएबल हो गया, राइट। तो ये भी आपका नहीं हो सकता। पंक्चुएटर्स की बात करें तो पंक्चुएटर्स के अंदर आपका एंगुलर ब्रैकेट, क्वेश्चन मार्क हो गया, डॉट हो गया, मल्टीप्लिकेशन हो गया, ये सारे के सारे पंक्चुएटर्स के अंदर आते हैं, राइट। तो ये आपके हो गए global, else and pass are the keywords. और कीवर्ड्स की अगर हम बात करें तो keywords are the reserve word that convey special meaning to the language compiler और इंटरप्रेटर, राइट। तो क्वेश्चन 1 का जो आंसर हो जाएगा option number 2 is the correct answer. Now question number 2 पे चलते हैं। Take these numbers into the consideration 2563 5217. Write a command that declare a tuple named A with these integer as a element. तो देखिए आपको पता है टपल जब भी डिक्लेयर करते हैं तो वो शुरू होता है आपके पैरेंथेसिस से, राइट। अब यहाँ पे देखिए अगर हम इसकी बात करें तो ये करली ब्रेसेस यूज कर लिया तो ये आपका हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा आंसर, क्योंकि ये टपल नहीं हो सकता, ये डिक्शनरी के लिए हम यूज करते हैं। यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट यूज कर लिया तो स्क्वायर ब्रैकेट भी हम लोग यूज करते हैं टपल के लिए, तो ये वाला आंसर भी एलिमिनेट हो गया। अब टाइप हो रहा है आपका क्वेश्चन नंबर ऑप्शन 1 और ऑप्शन 2 के अंदर। देखिए टपल को डिक्लेयर करते हैं, आपको पता है इससे तो आपका डायरेक्टली आंसर तो हो जाएगा ये, राइट। बट यहाँ पे ऑप्शन नंबर 2 भी आपका करेक्ट है, क्योंकि अगर हम इस तरीके से भी डिक्लेयर करते हैं तो ये बाय डिफॉल्ट आपका क्या हो जाएगा, टपल डिक्लेयर हो जाएगा, राइट। तो इसका जो बेस्ट करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर One is the correct answer. Now question number three, given a tuple, name of the tuple is tuple one, 25, 35, 43, 12, uh, 22, 13, 56, 45, 78, uh, 90 are the members. Now ये कह रहा है कि identify the statement from the list below that will produce the result 25. It means आपका ये वाला एलिमेंट प्रिंट हो जाए, देन इसके बाद 43 ये वाला एलिमेंट प्रिंट हो जाए, देन आपका 13 ये वाला एलिमेंट प्रिंट हो जाए, देन इसके बाद 45 ये वाला एलिमेंट प्रिंट हो जाए, देन 90 प्रिंट हो जाए। इट मीन्स अब आपको क्या करना है, इस टपल में से इन एलिमेंट्स को प्रिंट करना है। तो यहाँ पे देखिए आप जब भी इसको देखेंगे तो ये जीरो इंडेक्स पे, ये वन इंडेक्स पे, ये टू पे, ये थ्री पे, ये फोर पे, आपको पता है फाइव सिक्स सेवन एट। तो आपकी indexing zero index, then two index, then four index का एलिमेंट प्रिंट होगा, देन सिक्स इंडेक्स का एलिमेंट, देन आपका एट्थ इंडेक्स का एलिमेंट प्रिंट होगा। तो अब हमें अगर इसको प्रिंट करना है तो यहाँ पे स्टार्ट और स्टॉप नहीं देते हैं क्योंकि जीरो से शुरू हो रहा है, स्टेप की वैल्यू आपको देनी पड़ेगी टू। तो यहाँ पे देखिए अगर आप इस तरीके से डिक्लेयर करेंगे तो एंटायर टपल प्रिंट हो जाएगा, तो ये भी आपका आंसर नहीं है। यहाँ पे स्टेप की वैल्यू वन है तो ये भी आपका आंसर नहीं हो सकता। यहाँ पे स्टेप की वैल्यू कितना दे रखा है आपको नाइन, तो ये भी नहीं हो सकता। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ये। इसमें स्टेप स्टॉप एंड स्टार्ट जो है, सॉरी स्टार्ट एंड स्टॉप की वैल्यू नहीं दे रखी है, ऑप्शनल है, तो ये बाय डिफॉल्ट जीरो से शुरू होगा और लास्ट तक चलेगा, और स्टेप की वैल्यू यहाँ पे आपने क्या कर दिया टू। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number three is the correct answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर की अगर हम बात करें तो ये कह रहा है which of the following statement is correct regarding file access mode. File access mode के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है उसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे लिख रखा R mode we can read and write. Okay, तो आर मोड के अंदर हम क्या कर सकते हैं, रीड तो कर सकते हैं बट राइट नहीं कर सकते, तो ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो चुका है। अपेंड मोड में the existing data will be overwritten, no, क्योंकि अगर आपने ए मोड में या अपेंड मोड में फाइल को ओपन किया है तो इसमें क्या होगा, एग्जिस्टिंग डेटा आपका रहेगा और जो डेटा आप ऐड करना चाह रहे हैं वो लास्ट में क्या करेगा, अपेंड हो जाएगा। In W mode the data in a file is written and new data will be appended at to the end of the file, no, ये काम होता है आपके अपेंड मोड के अंदर। नाउ फोर्थ ऑप्शन बचा है आपका, तो ये करेक्ट ऑप्शन होगा। इसको देखिए क्या कह रहा है, in A plus mode both read and write operation can be take place and new data is appended to the end of the existing file, right. तो क्वेश्चन नंबर चार का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number four. Now question number five की अगर हम बात करें, which of the following option can be use to read the first five characters of a text file poem dot T X T. अब यहाँ पे बात कर रहा है पोएम डॉट टी एक्स टी में से फर्स्ट फाइव करेक्टर्स रीड करने हैं। तो देखिए अगर यहाँ पे आपने देखा है रीड फंक्शन होता है, एक रीड लाइन होता है और एक रीड लाइंस होता है। तो यहाँ पे रीड फोर भी दे रखा है, फाइव भी दे रखा है, सिक्स भी दे रखा है और रीड लाइंस दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर टू तो वैसे ही कट कट जाएगा आपका, क्योंकि यहाँ पे रीड लाइंस दे रखा है। अब फर्स्ट फाइव करेक्टर आपको रीड करना है तो यहाँ पे फोर करेक्टर रीड कर रहा है, ये भी कट जाएगा। यहाँ पे सिक्स करेक्टर रीड कर रहा है, ये भी कट जाएगा। तो option number three is the correct answer, right. Now next आपका question number six, consider a statement file object equal to open किया, फाइल आपका है my blog dot T X T और फाइल को रीड मोड में ओपन किया। Which of the following option can use to print the last line of a text file my blog dot T X T. ये कहने का मतलब ये है कि ये अगर आपकी कोई फाइल है और इस फाइल के अंदर मान लीजिए ये लाइन वन है, ये लाइन आपका टू है, ये लाइन आपका थ्री है, ये लाइन आपका फोर है, ये लाइन आपका फाइव है, राइट। अब ये कह रखा है कि आपको क्या करना है, जो लास्ट लाइन है उसको डिस्प्ले करना है, प्रिंट द लास्ट लाइन. तो हम कैसे इसको डिस्प्ले करेंगे, इसके लिए हम क्या करते हैं, रीड लाइन फंक्शन यूज कर ले तो ये एंटायर फाइल आपकी रीड हो जाएगी और एक आपकी लिस्ट बन जाएगी और उस लिस्ट के अंदर जो मेंबर होगा वो पहली लाइन आपका जीरो इंडेक्स पे होगा, सेकंड लाइन आपका क्या होगा वन इंडेक्स पे होगा, ऐसे थर्ड लाइन आपका टू इंडेक्स पे होगा, सो ऑन, ऐसे आपकी एक लिस्ट बन जाएगी। अब हमें क्या चाहिए, लास्ट वाला जो एलिमेंट है वो लास्ट वाली लाइन है वो प्रिंट करनी है। अब आपको पता है कि इंडेक्सिंग की अगर हम बात करें तो फॉरवर्ड इंडेक्सिंग होता है एक जो जीरो से शुरू होता है, जीरो से लेके वन टू थ्री ऐसे चलता है, और एक होता है बैकवर्ड इंडेक्सिंग जो माइनस वन से शुरू होता है। अब हमें लास्ट लाइन को प्रिंट करना है तो ये इस वाले इंडेक्स पे जो एलिमेंट है उसको डिस्प्ले करना है, राइट। तो यहाँ पे देखिए ये वाली अगर हम बात करें तो ये तो सिंटैक्स ही गलत है, ऑप्शन वन भी गलत हो गया। ऑप्शन टू की अगर हम बात करें तो डिस्प्ले इक्वल टू इन्होंने क्या किया, फाइल को ओपन किया, रीड किया ऑब्जेक्ट के साथ, रीड लाइंस के साथ, तो ये टपल बन चुका है। नाउ ये डिस्प्ले आपका टपल बन चुका है। अब इसमें से लास्ट इंडेक्स की वैल्यू प्रिंट करनी है तो यहाँ पे लास्ट इंडेक्स पे माइनस वन कर दिया तो ये प्रिंट कर देगा। तो option two is the correct answer. ये वाला सिंटैक्स भी आपने कहीं यूज नहीं किया होगा रीड के अंदर, और यहाँ पे भी पॉजिटिव करेक्टर आप पास करते हैं नंबर ऑफ करेक्टर, तो ये भी काम नहीं करेगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो करेक्ट आंसर है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में कह रहा है which of the following statement is use to open a file to add new contents at the end of the file. देखिए फाइल का नाम आपको दे रखा है, इसके बाद इसमें कह रखा है कि फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, न्यू कंटेंट्स आपको ऐड करना है, एंड ऑफ द फाइल में ओपन ऐड करना है। तो आपको पता है फाइल को अपेंड मोड में ओपन करना पड़ेगा, राइट। अब फाइल को अपेंड मोड में ओपन करने के लिए कौन कौन से मेथड होते हैं वो देखिए। सबसे पहले अगर हम इसकी बात करें with open my diary dot T X T write mode में ओपन कर रहा है तो ये आपका जो आंसर है ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि राइट मोड में अगर आप ओपन करोगे फाइल को तो यहाँ पे आ, काम करेगा नहीं, राइट। तो ये ऑप्शन आपका हो जाएगा गलत। Now append mode की अगर हम बात करें तो file OBJ equal to open my diary dot T X T और अपेंड मोड, ये काम करेगा क्योंकि अपेंड मोड में ओपन किया है। With open my diary dot T X T file का मोड अपेंड दिया है, एज फाइल ऑब्जेक्ट ये भी काम करेगा। विद ओपन के साथ आर प्लस मोड में ओपन किया तो ये काम नहीं करेगा। तो option two and four third are the correct answer, only option one no, only option two no, both two and four, this one is correct, both one and four no. तो हम कह सकते हैं कि क्वेश्चन सेवन्थ का जो करेक्ट आंसर होगा वो सी। अगर वो यहाँ पे यहाँ पे करेक्ट की जगह वो कह देता है कि not correct option, तो उस केस में फिर आपका ऑप्शन हो जाता है वन एंड फोर। तो क्वेश्चन को भी पढ़ते वक्त थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा कि आप करेक्ट uh, पूछ रहा है या फिर इनकरेक्ट पूछ रहा है, right. Now question number eight पे चलते हैं। Write the output of the following code. X equal to rain, it means x एक स्ट्रिंग डिक्लेयर किया है, उसकी वैल्यू रेन है। Z equal to three, z की वैल्यू यहाँ पे इन्होंने थ्री दे रखी है। प्रिंट कर रखा है length of x multiply by z। तो आपको पता है लेंथ ऑफ x क्या करता है, x की लेंथ कैलकुलेट करेगा और लेंथ का मतलब होता है यहाँ पे इस x के अंदर कितने करेक्टर हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें नंबर ऑफ करेक्टर की तो रेन के अंदर फोर करेक्टर है, तो यहाँ पे लेंथ ऑफ x जो है आपका फोर आएगा, मल्टीप्लाई बाय z, z की वैल्यू आपके पास थ्री है, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा और रिजल्ट आ जाएगा यहाँ पे क्या ट्वेल्व। तो correct answer of the question eight is third. अब यहाँ पे देखिए अगर लेंथ की जगह वो लिख देता x, then आपका आउटपुट क्या होता, रेन को रिप्लिकेट करेगा z time और z की वैल्यू कितनी है थ्री, तो आपका आउटपुट फिर आता rain rain then rain, right. तो आपको ध्यान देना है क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया है। Now next देखिए question number nine, fill in the blank with the appropriate operator to obtain the output. अब यहाँ पे देखिए थर्टी वन दे रखा है, फिर यहाँ पे कोई ऑपरेटर आपको यूज करना है, then इसके बाद उसके साथ थ्री को अप्लाई करना है, इक्वल टू आपका आना चाहिए टेन। तो देखिए डिवाइड वाला तो बिल्कुल भी काम नहीं करेगा क्योंकि डिवाइड में तो फ्लोट में रिजल्ट आना चाहिए, तो यहाँ पे तो सारा का सारा इंटीजर है, तो ये भी नहीं हो सकता। पावर की अगर हम बात करें, एक्सपोनेंट की बात करें तो थर्टी वन की पावर थ्री तो ये भी नहीं हो सकता। अब आपके पास दो ऑपरेटर बचे हैं, एक आपका मोड ऑपरेटर बचा हुआ और एक आपका फ्लोर डिवीजन। मोड ऑपरेटर की बात करें तो रिमाइंडर रिटर्न करता है, it means thirty one को आपने डिवाइड किया थ्री से और रिमाइंडर जो बचेगा तो ये आपका टेन टाइम जाएगा, यहाँ पे थर्टी हो जाएगा, रिमाइंडर बच गया वन, तो वो भी नहीं है। तो अब लास्ट ऑप्शन आपका बच गया फ्लोर डिवीजन। फ्लोर डिवीजन के अंदर आपका जो डिवाइड करेगा वो इंटीजर पोर्शन मिलेगा, जो भी क्वोशेंट होगा इंटीजर के अंदर, तो ये इसका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा वो थर्ड होगा। नाउ इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं। Consider a tuple T one, tuple के अंदर डिक्लेयर कर रखा है, ये जीरो इंडेक्स पे टू है, ये वन इंडेक्स पे आपका थ्री दे रखा है और ये आपका डिक्शनरी डिक्लेयर कर रखा है टपल के अंदर, ठीक है। और इसका जो इंडेक्स होगा वो आपका क्या हो जाएगा, टू इंडेक्स। तो यहाँ पे एक चीज आपने देखी है कि टपल के अंदर जो मेंबर्स होते हैं वो आपका टपल के अंदर स्ट्रिंग भी हो सकता है, इंटीजर भी हो सकता है, डिक्शनरी भी हो सकता है, लिस्ट भी हो सकता है, टपल के अंदर टपल भी हो सकता है। Identify the statement that will result an error. अब एरर कौन सा रिजल्ट करेगा, देखिए टपल के अंदर अगर हम बात करें प्रिंट टी वन और थ्री, तो थ्री इंडेक्स तो कुछ है ही नहीं, प्रिंट करेगा नहीं, तो ये आपका एरर रिपोर्ट कर देगा। Now print T one index zero ये प्रिंट कर देगा। Two in T one membership operator use किया, ये भी ट्रू रिटर्न कर देगा। देन ये क्या रिटर्न कर देगा, लेंथ ऑफ टी वन, ये आपका थ्री आ जाएगा, इसके अंदर टू प्रिंट कर देगा, ये ट्रू रिजल्ट कर देगा। बट जो ऑप्शन वन है ये एरर रिपोर्ट करेगा क्योंकि यहाँ पे इंडेक्स वैल्यू थ्री है ही नहीं, तो ये एरर रिपोर्ट कर देगा। तो correct answer of question number ten is one. Clear. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। इलेवन की अगर हम बात करें तो ये कह रखा है कि the information is store in a machine readable format, right, machine readable format and pickle module. दो चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिली है, मशीन रीडेबल फॉर्मेट और pickle module is use to read and write. तो आपको ये पता चल जाना चाहिए कि पिकल मॉड्यूल यूज कर रहा है, रीड एंड राइट ऑपरेशन की बात कर रहा है, तो ऑब्वियसली पिकल मॉड्यूल किसमें काम करता है, सीएसवी फाइल में करेगा नहीं, टेक्स्ट फाइल में करेगा नहीं, बाइनरी फाइल के अंदर ये काम करेगा। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number third. Assume that you are writing a text file. Now you want to identify where is the cursor is currently at in the file. Which function will you see uh, for the same? तो देखिए, अगर आपको पता करना है कि आपका फाइल, आप ये टेक्स्ट फाइल है और इसके अंदर कुछ कंटेंट्स आपने राइट कर दिया और आप चाहते हैं राइट करते वक्त आप यहाँ पे पहुंच गए और इस फाइल पॉइंटर की पोजीशन चाहिए, तो आप कौन सा ऑपरेटर यूज करोगे। तो आपने फाइल के अंदर टेल फंक्शन यूज किया जो आपको पोजीशन बताता है फाइल पॉइंटर की। सीक हो नहीं सकता क्योंकि फाइल को मूव करने के लिए यूज करते हैं, हाइड एंड टाइप वैसे नहीं हो सकते। Now question number thirteen, thirteen की अगर हम बात करें, identify which function is use to write data in a binary file. अब बाइनरी फाइल के अंदर अगर आपको डेटा राइट करना है तो कौन सा फंक्शन आप यूज करोगे। तो इसके अंदर आपको पता है बाइनरी फाइल के अंदर अगर आपको ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो एक फंक्शन होता है सीक, तो काम करेगा नहीं, राइट भी काम नहीं करेगा। दो फंक्शन होते हैं बाइनरी फाइल के ऊपर जो पिकल मॉड्यूल के अंदर होता है, एक आपका लोड होता है और एक डंप होता है। लोड फंक्शन रीड करने के लिए यूज करते हैं, डंप फंक्शन राइट करने के लिए यूज करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number third. Now question number fourteen की अगर हम बात करें तो कह रहा है consider the statement given below. File का ऑब्जेक्ट ओपन कर लिया रीड मोड में, फाइल के अंदर यहाँ पे यूज किया सीक 25 और ऑफसेट की वैल्यू जीरो यूज की है। अब यहाँ पे ऑफसेट की वैल्यू क्या क्या होती है वो एक बार आप देखिए, फिर उसके बाद इसका आंसर को हम डिस्कस करेंगे।
जो सीक फंक्शन का सिंटैक्स होता है वो देखिए क्या होता है। यहाँ पे आपका फाइल का जो भी ऑब्जेक्ट होगा वो डॉट सीक, देन इसके बाद यहाँ पे आपकी ऑफसेट वैल्यू होगी, ऑफसेट वैल्यू, देन इसके बाद फ्रॉम वेयर आता है यहाँ पे, फ्रॉम वेयर, राइट। अब इसकी जो वैल्यू होती है वो हो सकती है या तो जीरो हो या फिर वन हो या फिर टू हो। अगर यहाँ पे फ्रॉम वेयर कुछ भी नहीं दे रखा है, ये वैल्यू नहीं भी दे रखी है, तो उसकी जो वैल्यू होगी बाय डिफॉल्ट वो जीरो होती है। इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे देखिए अभी इस टाइम पे इसमें जीरो दे रखा है और नहीं भी देता है तो भी बाय डिफॉल्ट जीरो होता है। और इसका जो मतलब होता है वो होता है आपका starting of the file, from the starting, right. Then अगर इसकी ऑफसेट वैल्यू वन हो गई तो यहाँ सॉरी ऑफसेट वैल्यू के साथ अगर वन दे रखा होगा तो करंट पोजीशन से काउंट करेगा, राइट, करंट पोजीशन। देन इसके बाद अगर इसकी वैल्यू टू होगी तो यहाँ पे करेगा from the end of the file, मतलब end of the file, end of file, current position, और यहाँ पे हो जाएगा ये beginning of the file, right. तो ये आपको याद रखना है। अब इसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो कह रहा है it will place the file pointer at 25 ahead from the current file pointer. No, क्योंकि यहाँ पे जीरो दे रखा है, जीरो का मतलब बिगिनिंग ऑफ द फाइल, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। फिर कह रहा है it will place the file pointer at 20 bytes behind the end of the file. End of the file के लिए ऑप्शन इसकी वैल्यू होनी चाहिए टू, तो ये भी नहीं होगा। It will place the file pointer at 25 bytes from the beginning of the file. Yes, it is the right answer. And uh, fourth option है it return 25 character from the zeroth index. No, zeroth index से नहीं करेगा ये 25 करेक्टर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका फोर्टीन्थ का जो हो जाएगा थर्ड हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। फ्रॉम ट्वेंटी जीरोथ इंडेक्स से करेगा, इसका तो कोई कंसेप्ट ही नहीं है। यहाँ पे इसकी वैल्यू के ऊपर डिपेंड करेगा कि ये बिगिनिंग से करेगा, करंट पोजीशन से करेगा या फिर एंड ऑफ द फाइल से करेगा। नाउ क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की अगर हम बात करें तो ये कह रहा है identify the incorrect statement regarding passing parameter to the function. अब फंक्शन के अंदर अगर पैरामीटर्स पास करना है तो उसका कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ये ध्यान से पढ़ना है आपको, करेक्ट नहीं है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। अब इसमें फर्स्ट ऑप्शन कह रखा है you can pass keyword argument in any order, बिल्कुल सही कह रहा है, हम कीवर्ड आर्ग्यूमेंट्स को किसी भी ऑर्डर में हम पास कर सकते हैं। ऑप्शन टू जो कह रहा है you can pass positional argument in any order, positional argument को भी हम किसी भी ऑर्डर में पास कर सकते हैं। You can pass both positional and keyword argument together. Now यहाँ पे ये जो चीज कह रहा है ये थोड़ा सा आपको सोचना है, आ, एक मिनट, इसमें क्या कह रहा है you can pass positional argument in any order, नहीं, पोजिशनल आर्ग्यूमेंट को तो उसी ऑर्डर में पास करना पड़ेगा जिस ऑर्डर के अंदर पोजीशन स्पेसिफाई कर रखी है, ठीक है। तो इनकरेक्ट क्या हो जाएगा आपका ये वाला स्टेटमेंट। तो क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टीन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number second is the correct answer. Now next चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे।
सिक्सटीन की अगर हम बात करें तो कह रखा है कि identify the correct statement regarding declaration of default parameters. अगर हम डिफॉल्ट पैरामीटर्स की बात करें तो आपको पता है डिफॉल्ट पैरामीटर्स कैसे डिफाइन करते हैं। कोई भी फंक्शन अगर आप डिफाइन करेंगे तो डेफ आपको यूज करना है फंक्शन को डिफाइन करने के लिए। यहाँ पे आप यूज करेंगे name of the function, name of function, ये आपका यूजर डिफाइन नेम होगा, और यहाँ पे आपको पैरामीटर प्रोवाइड करने हैं। तो जो भी डिफॉल्ट पैरामीटर्स होंगे वो हमेशा लास्ट में होते हैं, बिगिनिंग के अंदर आपके जो नॉर्मल पैरामीटर्स होंगे, आर्ग्यूमेंट्स होंगे, वो पास करोगे, राइट। तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कॉस्ट की वैल्यू इसने ट्वेंटी डाल दिया है और फिर क्वांटिटी डाल रखा है, फिर डिस्काउंट, तो ये डिफॉल्ट पैरामीटर ऐसे पास नहीं कर सकते। सेकंड के अंदर दोनों डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट पहले है, फिर आपका नॉर्मल पैरामीटर है, तो ये भी हम नहीं कर सकते। अगर हम थर्ड की बात करें तो cost, default argument, default argument, तो इसको हम कह सकते हैं कि ये आपका करेक्ट है। नेक्स्ट आपका दे रखा है डिफाइन के अंदर, डेफ के अंदर total amount, cost, quantity, then this. अगर ये क्वांटिटी आपका इस तरफ होता तो फिर आपका क्या हो जाता, करेक्ट हो जाता है। तो इसमें option number third is the correct यहाँ पे। अब यहाँ पे option two only, option two नहीं हो सकता आपका आंसर। क्यों? क्योंकि इसके अंदर इन्होंने क्या कर रखा है, पहले डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट पास कर रखा है और फिर उसके बाद मेन आर्ग्यूमेंट पास कर रखा है। नाउ इसके बाद सेकंड एंड थर्ड, सेकंड आपका नहीं हो सकता यहाँ पे क्योंकि सेकंड के अंदर भी इसने वही काम कर रखा है। थर्ड आपका हो सकता है तो ये भी नहीं है। Both one and third, one and third नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पे ये आर्ग्यूमेंट आपका डिफॉल्ट वैल्यू प्रोवाइड नहीं कर रखी। Then इसके बाद आपने डिफॉल्ट वैल्यू प्रोवाइड कर रखी। Then इसके अंदर फोर्थ, फोर्थ भी आपका नहीं हो सकता। तो इन ऑप्शंस में तो कोई ऐसा है नहीं। हाँ, अगर हम यहाँ पे काम करें कि इस वाले जो प्रॉब्लम है इसमें डिस्काउंट को अगर हम इधर ले लेते हैं, then इसके बाद आपका ये भी करेक्ट हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर इनमें से कुछ ना हो के करेक्ट ऑप्शन होगा ये, ठीक है। और अगर आप इसको इधर ले लेंगे तो फिर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका D. I hope it is clear. Next question number seventeen, consider a function def cal underscore cube, argument ले रहा है n, which of the following function function call की बात कर रहा है can be use to invoke the function. अब देखिए फंक्शन को जब भी कॉल करते हैं तो आपको पता है कि आपको फंक्शन का नेम प्रोवाइड करना होता है और आर्ग्यूमेंट पास करना होता है, जिसको हम बोलते हैं एक्चुअल पैरामीटर। तो यहाँ पे देखिए फंक्शन का नेम तो प्रोवाइड कर रखा है, एक्चुअल पैरामीटर भी इसने फाइव पास कर रखा है, बट यहाँ पे कॉलन लगा दिया तो ये नहीं हो सकता। यहाँ पे आर्ग्यूमेंट फंक्शन का नाम है, आर्ग्यूमेंट पास नहीं कर रहा है तो ये भी नहीं हो सकता। हाँ, एक केस में हो सकता था अगर ये डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट ट्वेंटी होता तो फिर यहाँ पे इसको हम ऐसे कॉल कर सकते थे। ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका वैसे नहीं हो सकता क्योंकि इसके अंदर तीन आर्ग्यूमेंट पास कर रखा है तो ये भी नहीं होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सेवनटीन का जो करेक्ट आंसर होगा option number third is the correct answer, right. Next question number eighteen, which of the following function forces the writing to the data on a disk which are still pending in the output buffer. जहां पे भी आउटपुट बफर की बात करता है, बफरिंग की बात आ जाती है, तो हम यहाँ पे फ्लश जो प्रोग्राम्स होता है, फंक्शन होता है उसको हम यूज करते हैं जो क्या कर देता है, राइट कर देता है। रीड नहीं करेगा, सेव भी नहीं करेगा, लोड भी नहीं करेगा, केवल फ्लश एक मेथड होता है जो क्या करेगा, डेटा को जो बफर के अंदर जो डेटा है आउटपुट बफर के अंदर उसको क्या कर देगा, फाइल के अंदर राइट कर देगा। नाउ क्वेश्चन नंबर 19 की अगर हम बात करें तो ये कह रहा है which of the following statement is correct regarding CSV writer object for storing data in a CSV file. अगर हम क्वेश्चन नंबर 19 के ऑप्शंस की बात करें तो देखिए ऑप्शंस में क्या क्या ऑप्शंस आपको दे रखा है। पहला ऑप्शन दे रखा है remove the delimiter characters from the data before storing, no ये तो हो ही नहीं सकता। Return the writer object which write data into CSV file, yes ये हो सकता है। क्रिएट रोज ये भी नहीं होगा, क्रिएट कॉलम्स ये भी नहीं होगा। तो 19 का जो करेक्ट आंसर होगा option number 2। Now next question number 20 की बात करें, which of the following is a default delimiter character in CSV file. CSV file का नाम ही आपको पता है कॉमा सेपरेटेड वैल्यू, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आ जाएगा आपका कॉमा, तो option number 2 is the correct answer. Now question number 21 की अगर हम बात करें तो 21 में ये क्या कह रहा है, which of the following group of function belong to CSV module. CSV module से कौन कौन से फंक्शंस बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पे देखिए कह रखा है रीडर राइटर, ऑब्वियसली। नेक्स्ट है राइट रो एंड रीड, ये नहीं होता है, रीड तो इसके अंदर आएगा नहीं। रीड लाइंस राइट लाइंस ये भी नहीं होगा, राइटर एंड राइट लाइंस ये नहीं होगा। सीएसवी के अंदर आपका एक रीडर होता है और एक राइटर होता है, राइट। नेक्स्ट अगर हम क्वेश्चन नंबर 22 की बात करें तो 22 के अंदर ये कह रहा कह रहा है कि in which mode are the Python instruction store in a file with dot P Y extension. Dot P Y extension पे अगर आपने किसी फाइल को सेव कर रहे हो तो ऑब्वियसली स्क्रिप्ट मोड होगा, रन मोड हो नहीं सकता। इंटरेक्टिव मोड आपका जैसे Python आप ओपन करते हैं और आपने सिंगल लाइन कमांड कमांड जो देते हैं वो आपका इंटरेक्टिव मोड होता है, ऑल ऑल ऑफ these हो नहीं सकता। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 1। नाउ क्वेश्चन नंबर 23 की अगर हम बात करें तो 23 में ये कह रहा है which of the following statement is consider as a multi line comments. तो मल्टी लाइन कमेंट्स में ये हो नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता। Option number third is the correct answer, right. Now question number 24 पे चलते हैं। 24 की अगर ये बात कर रहा है तो इंपोर्ट किया पिकल, कलर के अंदर red green orange yellow blue, file को ओपन किया, ओपन करने के बाद फाइल का ऑब्जेक्ट बनाया इन्होंने ये। फिर आपसे पूछ रहा identify the missing statement, statement 1 आपका मिसिंग स्टेटमेंट है और वो स्टेटमेंट 1 क्या कर रहा है वो भी देख लिए, that will write data from a list on a binary file, मतलब इस लिस्ट को इस फाइल के अंदर राइट करना है। तो ऑब्वियसली आपकी बाइनरी फाइल की बात कर रहा है तो राइट करने के लिए डंप मेथड यूज कर रहे हैं, तो लोड वाले दोनों ऑप्शन आपके एलिमिनेट हो जाएंगे। अब डंप के दो मेथड है आपके पास, जिसमें पिकल डॉट डंप फाइल का ऑब्जेक्ट और कलर आ रहा है, दूसरा आ रहा है आपका पिकल डॉट डंप, जो राइट करना है वो और जिसमें राइट करना है वो। तो आपको ये पता है कि जब भी हम डंप मेथड यूज करते हैं तो डंप मेथड का जो सिंटैक्स होता है वो होता है कि जो आपको राइट करना है वो और जिसमें राइट करना है वो। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे हमें राइट करना है कलर्स को, किसमें राइट करना है, माई बिन फाइल के अंदर। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number third is the correct answer. Now question number 25 की अगर हम बात करें, ये ध्यान रखिएगा डंप का जो सिंटैक्स होता है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, पिकल डॉट डंप। अब इसमें आपको क्या करना है, जो राइट करना है वो पहले आएगा, मतलब वाट, जो राइट करना है वाट एंड वेयर, वेयर आएगा आपका यहाँ पे फाइल ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे आपका फाइल ऑब्जेक्ट आएगा क्योंकि आपको यहाँ पे राइट करना है, और यहाँ पे जो डेटा का ऑब्जेक्ट होगा या जो भी होगा डेटा आएगा, ये जो राइट करना है आपको, राइट, और कॉमा बीच में आएगा। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ये। नाउ 25 की अगर हम बात करें तो 25 में कह रखा है कि identify the statement that result an error. तो यहाँ पे देखिए डिक्शनरी डिक्लेयर किया, डिक्शनरी के अंदर अगर आप डिक्लेयर कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए key and value, key and value, key and value. तो इसके अंदर तो कोई एरर नहीं दिख रहा है आपको, मेरे हिसाब से तो कोई एरर नहीं है। अगर आप क्वेश्चन नंबर टू की अगर हम बात करें, ऑप्शन नंबर टू की, तो key value, key value and key value, तो ये भी ठीक है, डिक्शनरी डिक्लेयर कर रखा है, इस करली ब्रेसेस की जगह इन्होंने इसको ये आपका यूज कर रखा है, करली ब्रेसेस यूज कर रखा है, पैरेंथेसिस नहीं है। Now dictionary यहाँ पे आप बात करेंगे तो डिक्शनरी के अंदर ये ब्रैकेट तो हो ही नहीं सकता, ये आपका टपल के अंदर यूज करते हैं, ये आपका एम्प्टी डिक्शनरी है। तो इसमें पूछ रखा है कि कौन सा स्टेटमेंट है जो एरर रिपोर्ट करेगा, तो यहाँ पे स्टेटमेंट थ्री रिपोर्ट करेगा आपका एरर, बल्कि स्टेटमेंट वन एंड स्टेटमेंट टू और statement four are the correct option. तो ये थे आपके क्वेश्चन नंबर वन से लेके ट्वेंटी फाइव सेक्शन ए के अंदर। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो, जिसमें से आपको केवल ट्वेंटी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। इसके बाद नेक्स्ट सेक्शन में हम डिक्लेयर करेंगे, डिस्कस करेंगे सेक्शन बी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए अगर कोई डाउट्स है तो। Thank you. जय हिंद, जय भारत।